माम अफवाओं के बीचो बीच शैनास गिल ने शिरू की सल्मान खान की अपकमिंग फिल्म कभी इद कभी दिवाली की शूटिंग चलिए जानते हैं क्या है पूरी खबर इस विडियो में नमस्कार मैं स्तिक्दा स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे चैनल पर आपको बता दू कि I have a very good news decision कर आप खुश हो गए होंगे आपको बता दू कि बहुत तरह की खबरे चल रही थी rumors चल रहे थे कि शैनास गिल सल्मान खान की फिल्म में नहीं आएं की नजर शैनास गिल को पलक तिवारी ने रिप्लेस कर दिया है और कई ऐसी अफ़ाइट चल रही थी लेकिन अब इन अफ़ाओं के पीचो बीच शैनास गिल स्पॉट हुई है सल्मान खान फिल्म या लिकिश कभी ईद कभी दिवाली के सेट पर फिल्हार शैनास गिल की फैन ने एक पिक्चर शेर किया है जिसमें शैनास चाइल्ड आर्टिस्ट रिधी शर्मा के साथ आ रही है नसर बेसिकली शैनास गिल ने रिधी शर्मा को अपने गोद में लिखा है और यह पिक्चर सल्मान खान की अपकमिंग फिल्म कभी ईद कभी दिवाली के सेट की है हाला कि आपको बता दू कि इस तस्वीर में पीछे जो सक्ष नजर आ रहा होगा उसके टी-शिर्ट पर अगर आप ध्यान से देखें तो SKF लिखा हुआ है यानि कि सल्मान खान फिल्म्स ऐसे में शैनाज जो है तो आप भी बताएं कि फाइनली इस पिक्चर को देखकर आप कितने खुश हुए कि शैराज गिल ने श्यूटिंग शिडू कर दी है सल्मान खान के फिल्म के लिए आप अपने रियाक्शन से माय साथ जरूर शेयर करें तिमाम अपडेट्स के लिए बने रहें चानल के साथ